नमस्कार दोस्तों मैं सुनीर शर्मा आपका रक्षम टेक में बहुत-बहुत सुवागत करता हूं फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे कि अपने लेक्टोप या पीसी पर सिसी टीवी कैमरा की फुटेज को कैसे दिखें फ्रेंड्स आप जिस कंपनी का डीवीर इस्तमाल कर रहे हैं उसका एक पर्टिकुलर सॉफ्ट्वेर होता है जो कि आपके लेक्टोप और पीसी पर होना चाहिए फ्रेंड्स जैसे मेरे पास यहां पर टीवीटी का डीवीर है तो उसका सॉफ्ट्वेर जो है NVMS 1000 है तो फ्रेंड्स आपका जो डीवीर होगा उसका भी एक पर्टिकुलर सॉफ्ट्वेर होगा वो से आपने अपने लेक्टोप या PC पर जो है इंस्टॉल करना है उसके बा आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं कंट्रोल पैनल और लाइप प्रियू के बीच में प्लेबेक का ओप्शन है फ्रेंड्स आप किसी भी कंपनी का DVR इस्तमाल कीजिए उसके सॉफ्ट्वेर में आपको प्लेबेक का जो है ओप्शन मिलेगा ही मिलेगा ओके यहां पर हमें जो है यहाँ पर डेट को स्वाट करना है कि इस देट के हमें रिकोर्डिंड देखनी है तो राइट हैंडस में आप देख सकते हैं सबसे ऊपर जो है स्टार टाइ Gru ciert के पर जैकर नीहेंब है कि Tag जो है यहाँ पर select करना है उसके बाद में आपने camera जो है select करना है आप देख सकते हैं नीचे option है root उसके नीचे option है camera first तो friends मैंने आपने जैसे camera first को select किया तो camera यहाँ पर run हो गया है और नीचे आप एक पट्टी देख सकते हैं green and yellow पट्टी आ रही है यह पहले screen पर नहीं थी तो friends यह yellow और green पट्टी कुछ और नहीं बलकि आपकी 24 घंटों की recording है पहले नंबर camera की और किसी भी camera को आपने बड़ा करके देखना है तो उस पर double click कर दीजिए और अगर छोटा करके देखना है तो वापिस उस पर double click आप कर दीजिए ओके friends इस तरह से आप cursor को आगे पिछे ले जा करके अपने CCTV camera की particular किसी भी camera की recording को आप देख सकते हैं जैसा कि आप screen पर देख भी सकते हैं मैं कैसे इसे operate कर रहा हूँ friends अब जैसे हमें किसी और camera की recording देखनी है तो second number camera को मैं select कर रहा हूँ और double click करके मैंने उसे बड़ा किया है same to same यह पट्टी जो है 24 घंटो की recording है second number camera की तो अब इसे मैं आगे पिछे ले जा करके अपनी CCTV footage है करसर की help से वह मैं यहाँ पर देख सकता हूं यह तो मैं इसे आगे पिछे इसलिए कर रहा हूं ताकि मैं इसकी footage देख सकता हूं अलगलग time पर अगर आपने footage continue देखनी है तो आप इसे अपने according particular time पर रोक दीजिए तो आपकी CCTV footage उस time की चलती रहेगी उसमें कोई भी किसी पर देखने के लिए सबसे पहले जो सबसे ज्यादा जुरूर चीज है वह यही है कि सबसे पहले आपको अपनी device को चेक करना पड़ेगा कि वह इसके साथ connected है या नहीं उसके बाद ही जो है आप प्लेबेक देख पाओगे अदर्वाइज आप अपना प्लेबेक जो है ना ओके फ्रेंड्स हमारा चनल रक्सम टैक cctv सर्वलाइंस बेस चनल है cctv से रिलेटेड या फिस वीडियो से रिलेटेड कोई question आपके पास है तो आप हमें comment में पूछ सकते है थेक्स फॉर वाचिंग फ्रेंड्स